सीरियल मन सुंदर में बाबा जी को घर ले आती है पूजा के लिए और सारे घर वालों से कहती है, शांति पूजा करने आए हैं। तो घर वाले तैयार हो जाते हैं। दादी कहती हैं अच्छा हुआ मैंने नाहर को पहले ही बुला लिया था। यहाँ खिलौने ढूंढती है मुन्नी कमरे में और खिलौने लेकर बाहर जाने लगती है। दरवाज़ा खटखटाती है तो नहीं खुलता, सोचती है, मैं तो ऐसे ही दरवाजे से बाहर चली जाऊँगी। दरवाजे का धक्का लगता है तो गिर जाती है और सोचती है कि मैं क्यों बाहर नहीं जा पा रही हूँ, क्या हो गया? और उसे दिखती है तभी नाहर की माँ की फ़ोटो और कान में शंख की आवाज़ सुनाई देती है तो उसे अजीब लगने लगता है। तभी वहाँ से अवनी का पति निकलता है, तभी वह दरवाज़ा खटखटाती है और उसके अंदर उसकी माँ की घुसी हुई आत्मा निकल जाती है। दरवाज़ा हिलता है, चद्दर लिए होता है अवनी का पति और दरवाजे के पास जाता है, डर के कारण भाग जाता है तो लकीर मिट जाती है और मुन्नी बाहर निकल आती है बिना दरवाज़ा खोले। नीचे नाहर आ जाता है और कहता है, ये सब क्या हो रहा है? वह बताता है, शांति पूजा हो रही है। और जैसे ही ऊपर से आवाज़ आती है मुन्नी की ज़ोर ज़ोर से तो नाहर दौड़ कर चला जाता है, सारे घर के लोग चले जाते हैं और कहती हैं कि अभी चले जाइए आप पंडित जी मैं आपको फिर बाहर बुलाऊँगी। यह कमरे में जानबूझकर बेहोश हो जाती है मुन्नी। रूही को डांट पड़वाने के लिए नाहर उसे कमरे से निकाल कर ले जाता है और सुला देता है। वह पूछता है होश आने पर कि मुन्नी ये बताओ किसने तुम्हें बंद किया था? तो वह रूही की तरफ़ इशारा करती है और कहती है, इसने मुझे बंद किया था। रूही और नाहर के बीच में बहुत बहस होती है और वो दोनों बाहर चले जाते हैं। सारे घर के लोग भी कमरे से बाहर जाते हैं। मुन्नी बहुत खुश होती है और नाहर कहता है कि तुमको ऐसा नहीं करना चाहिए, तुम्हें बच्चों से बहुत दुश्मनी है, तुमने बहुत गलत किया मुन्नी के साथ, शायद इसीलिए तुम्हारे बच्चे नहीं हुए और ना कभी होंगे। और गुस्से में बाहर चला जाता है। उसे लगता है कि मुझे ऐसा नहीं बोलना चाहिए था जो मैंने बोल दिया। बहुत दुखी हो जाती है रूही और नाहर भी बहुत तेज से रोने लगता है। वह सोचती है, मुझे ये सब नहीं सोचना, मुझे बचाना है अपने परिवार और नाहर जी को। नाहर कहता है, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मुझे गलती से भी ये बात रूही को नहीं कहनी चाहिए थी।